स्वागत है आप सभी लोगों का। आज मैं आप लोग के लिए बहुत ही एक अच्छी गुड न्यूज़ लेके आया हूं सभी लड़के लड़कियों के लिए। जी हां, मैं बताना चाहता हूं कि एसएससी की तरफ से वैकेंसी की एक सूचना आई है, SSC GD Constable 2021। जी हां, और ये vacancy class tenth pass twelfth pass है और कांस्टेबल की भर्ती है, अन्य 12th पास भी वैकेंसी है और साथ ही में कितनी हज़ार पोस्ट है वो भी बताऊँगा, लंबाई और इसकी आयु और पूरी जानकारी देंगे। और इस भर्ती का प्रोसेस क्या है, इसका मतलब सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, कैसे इस भर्ती में आपको शामिल होना है, एग्जाम में क्या आता है, फिजिकल कैसा होता है, मेडिकल कैसा होता है, एग्जाम का टाइमिंग क्या होता है, सारी जानकारी हम आपको देने वाले हैं ए टू जेड। आज SSC GD Constable के बारे में हम आपको जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो आपका डाउट जी हंड्रेड परसेंट आपका सारा जितना भी दिमाग का क्वेश्चन है सभी का आंसर इस वीडियो में मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए स्टेप बाय स्टेप करके स्टार्ट करेंगे। और स्टार्ट करने से पहले ये बताएंगे कि अगर आप अब तक हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का लाल बटन होगा, फटाक से उसको दबा दीजिए, बगल में बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको हर एक अपडेट आपको मिलती रहे, चाहे कोई भी वैकेंसी आती हो, चाहे आर्मी की हो, चाहे बीएसएफ, सीआरपीएफ, आईटीबीपी, कोई भी भर्ती हो। ठीक है, तो चलिए अब स्टेप बाय स्टेप करके स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले आपको बता देते हैं SSC GD Constable का जो सिलेक्शन प्रोसेस होता है, भर्ती का प्रोसेस होता है, कैसे भर्ती लिया जाता है, वो हम आपको बताने जा रहे हैं। ठीक है, और ए टू जेड आपको सारी बातें बताएंगे इतने अच्छी तरह से कि आप सोच भी नहीं सकते कि आपको इससे पहले कोई ये जानकारी दिया होगा। ठीक है, और आज से आपकी तैयारी ये तय करेगी कि आपको कामयाबी कब तक मिलेगी। ठीक है, तो चलिए SSC GD Constable requirement process जो होता है वो बता देते हैं। सबसे पहले आपका जो एग्जाम होता है कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम। आज की डेट में कंप्यूटर के माध्यम से एग्जाम हो रहा है। इस कंप्यूटर स्क्रीन पे क्वेश्चन होता है और चार ऑप्शन होता है, आपको बस क्लिक करना होता है। ठीक है, उसके बाद आपका physical पीईटी physical test होता है। ठीक है, उसके बाद physical स्टैंडर्ड टेस्ट होता है, पीएसई, ये टेस्ट होता है। उसके बाद आपका मेडिकल क्लियर होता है। उसके बाद आपको ज्वाइनिंग लेटर मिल जाता है। ठीक है, और उसके बाद अब जो आगे बताने वाले हैं वो बहुत ही खास है, बहुत ही खास है, जो आपने अब तक नहीं सुना होगा। चलिए अब आगे बताते हैं। सबसे पहले ये बता देते हैं कि आपको एग्जाम देना पड़ता है। सबसे पहले उसमें क्या होता है, सबसे पहले आपको हंड्रेड क्वेश्चन आंसर आते हैं, हंड्रेड क्वेश्चन आंसर आते हैं, जिसमें रीजनिंग के पच्चीस क्वेश्चन होते हैं और आपके जनरल नॉलेज, जनरल अवेयरनेस के पच्चीस होते हैं, एलिमेंट्री मैथ के पच्चीस होते हैं, हिंदी इंग्लिश के पच्चीस होते हैं। और साथ ही हम आगे जो बताने वाले हैं वो बहुत ही खास है। हमने जो डेट बताने वाले हैं दो हज़ार इक्कीस में वैकेंसी कब तक आएगी, कितनी पोस्ट आएगी, वो अभी बताना बाकी है। ठीक है, एग्जाम का ड्यूरेशन नब्बे मिनट का होता है, टोटल क्वेश्चन सौ होते हैं। ठीक है, और हर एक क्वेश्चन पे एक नंबर होता है। अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो एक बटा चार नंबर आपका काट लिया जाता है। ठीक है, चलिए अब आगे बात कर लेते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में। मेल की हाइट अक्सर एक सत्तर ली जाती है और कास्ट वाइज छूट भी दी जाती है। चेस्ट आपका 80 सेंटीमीटर होना चाहिए, पाँच सेंटीमीटर आपको फुलाना पड़ता है। फीमेल का 150 हाइट होता है, लेकिन कास्ट वाइज हाइट में छूट भी मिलती है। अगर एस सी एस टी से बिलोंग करती हैं तो दो तीन सेंटीमीटर की छूट मिल जाती है। साथ ही मैं अब आपको यहाँ नीचे बता देते हैं जो रनिंग इसका फिजिकल होता है। लड़कों को पाँच किलोमीटर दौड़ाया जाता है, चौबीस मिनट का समय दिया जाता है। लड़कियों को सोलह मिनट दौड़ाया जाता है, साढ़े आठ मिनट का समय दिया जाता है, जो अपने आप में बहुत ही ज़्यादा समय होता है। ठीक है, चलिए आगे की प्रोसेस बताते हैं जो बहुत ही खास है। यहाँ पे जो मैंने ये बताया कि क्या क्या आपके सामने आएगा, ठीक है, ये तो आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे, इसमें अब कोई आपका डाउट नहीं होगा। ठीक है, जनरल मैथमेटिक्स हिंदी लैंग्वेज में भी रहता है question paper, इंग्लिश में भी रहता है, और जनरल अवेयरनेस। ठीक है, यहाँ तक जो मैंने आपको बताया क्लियर हो गया होगा। अब चलिए आगे मैं आपको जो बताने वाला हूँ वो मेरी बातें ध्यान से सुनिए। इस वैकेंसी को मार्च या अप्रैल, मार्च या अप्रैल में साठ सत्तर या पचास साठ हज़ार के आसपास ये वैकेंसी आने वाली है all over India, all over India सभी लड़के लड़कियों के लिए। योग्यता सिर्फ टेंथ पास होना अनिवार्य है। दसवीं पास हैं तो ही इस भर्ती को देखेंगे, नहीं तो नहीं देखेंगे। अन्य पोस्ट भी इसके अंतर्गत आएगी तो उसके लिए क्लास ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य है। अगर ये दोनों आपके पास हैं तो हम आपको पूरी हेल्प करेंगे जब तक कि आपका सिलेक्शन ना हो जाए। उसके लिए बस आपको एक छोटा सा काम करना है, वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का लाल बटन है, फटाक से उसको दबा दीजिए। एक रुपये भी आपका टैक्स नहीं कटेगा दबाने में, और आपको जानकारी फ्री मिलेगी, question paper free मिलेगा, अपडेट फ्री मिलेगी, सारी नॉलेज फ्री मिलने वाली है। ठीक है, तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मेरा नाम था राकेश यादव। अगर यहाँ तक आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों में शेयर करो, ठीक है, और कमेंट में टाइप करो जय हिंद। और मैं मनोकामना करूँगा कि आप सभी लोगों की जो भी इच्छा है वैकेंसी के से लेके भर्ती से लेके जल्द ही जल्द पूरी हो जाए और आप अपने सपनों को कामयाब कर लें, चाहे अपने माता पिता के लिए करें, चाहे अपने लिए करें, चाहे नेकी के रास्ते पे चलने के लिए करें, चाहे देश की सेवा करने के लिए करें। ठीक है, तो चलिए फिर से अगली जानकारी बहुत ही अच्छी आप लोग के लिए लेकेंगे। अगर और आप लोग कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।